नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट आपका दोस्त अमित शर्मा और आप देख रहे हैं mad mechanic garage. तो आज की वीडियो में मैं उन सेंसर्स के बारे में बताऊंगा जिनकी वजह से जो है गाड़ियां स्टार्ट नहीं होती हैं और क्या कारण होता है इनके ख़राब होने का, वो भी बताऊंगा। सबसे पहला है आपका क्रैंक sensor. क्रैंक sensor कई कारण से ख़राब हो जाता है, या तो वो बहुत पुराना हो जाता है या फिर गाड़ी जब बार बार ओवर हीट होती है तो ख़राब होता है। और <coughs> एक तरीका और है, जैसे कि आपकी गाड़ी धूल में अगर बहुत ज़्यादा चलती है तो क्या होता है कि उसके आगे जो है चुंबक के आगे उसमें बहुत ज़्यादा जो है धूल इकट्ठा हो जाती है, डस्ट चिपक जाती है आके, जिससे कि वो प्रॉपर सेंस नहीं कर पाता है, तो वहाँ पर आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है। दूसरा है कैम sensor. कैम sensor के बिना भी कई गाड़ियाँ स्टार्ट नहीं होती हैं। कुछ गाड़ियाँ जो हैं वो स्टार्ट हो जाती हैं, जैसे आपकी फोर्ड फिगो हो गई, वो स्टार्ट हो जाती है, वो थोड़ा आप एक दो चाबी मारेंगे तो गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी, थोड़ा लेट स्टार्ट होती है लेकिन हो जाती हैं। फिर आपकी वोक्सवैगन की गाड़ियाँ स्टार्ट हो जाती हैं, फिर आपकी महिंद्रा की लोगान थी वो स्टार्ट हो जाती है, और कुछ ऐसी गाड़ियां हैं जो बिना कैम sensor के भी स्टार्ट हो जाती हैं। अब ये ख़राब कैसे होते हैं? ये भी ओवर हीटिंग, अगर बहुत ज़्यादा ओवर हीट हो रही है गाड़ी तो क्या होता है, क्योंकि ये प्रॉपर पूरे प्लास्टिक के होते हैं और ये पिघल जाते हैं या फिर इनका सर्किट जो है वो जल जाता है, जिनकी वजह से ये प्रॉपर सेंस नहीं कर पाते हैं। फिर दूसरी चीज़ होती है कि इसमें अगर आपका कैम वगैरह अगर चेंज हुआ है तो उसके बीच की गैपिंग जो है वो गड़बड़ हो जाती है, जिसकी वजह से फिर वो सेंस नहीं कर पाता है और वहाँ पर आपको ये प्रॉब्लम, जो इंजन स्टार्टिंग की प्रॉब्लम है, वो आपको देखने को मिलती है। ये प्रॉब्लम जो है मैं लिखता हूँ, ये अपने एक्सपीरियंस से लिखा है, क्योंकि हमने बहुत सारी गाड़ियों में काम किया है। तो हमारे पास जब भी कोई गाड़ी आती है तो उसमें एक कार आई थी हम लोग पास, स्विफ्ट, जो स्टार्टिंग मॉडल की थी। उसमें क्या हुआ था कि उसका कैम चेंज हुआ था और कैम जो चेंज होता है, जो सेंस करता है, एक रॉड ऐसा निकला रहता है, उसके ऊपर ऐसे जो है कैम sensor आपका जब चलता है तो उसकी वजह से वो सेंस करता है। तो उसके बीच में ऑलमोस्ट इतना गैप था। हमने जब नापा उसको, एक सेम कैम sensor जो उसी मॉडल का था और फिर जो उसमें लगा था हमने नापा, तो उसमें इतना गैप था जिसकी वजह से क्या हो रहा था कि वो सेंस नहीं कर पा रहा था, जिससे क्या होगा कि वो जब सेंस नहीं कर रहा था तो प्रॉब्लम क्या हो रही थी, गाड़ी बहुत लेट स्टार्ट ले रही थी। जब आप तीन से चार चाबी मारते हैं तब जाके वो स्टार्ट ले रही थी, लेकिन जो है वो भी कई बार ट्राई करने के बाद कहीं एक बार स्टार्ट होती है। तो अगर कैम sensor की इशू है तो गाड़ी में Starting Problem आपको देखने को मिलेगी। फिर आता है आपका mass air flow sensor. Mass air flow sensor की वजह से गाड़ी में मल्टीपल प्रॉब्लम आती है। मल्टीपल मतलब हर एक चीज़, जो क्रैंक कैम sensor तो बेसिक जो है वो इंजन की मेजरिंग करते हैं स्टार्ट करने के लिए, तो ये तो ज़रूरी होता है, लेकिन मास एयर फ्लो sensor भी जो है अब इतना इम्पॉर्टेंट हो चुका है क्योंकि इसके जो सर्किट्स हैं वो इतने कॉम्प्लिकेटेड होते जा रहे हैं, कोई ना कोई sensor किसी ना किसी sensor से कनेक्टेड रहता है और मास एयर फ्लो sensor भी उसी में से एक है।
इसके अंदर भी दो दो तीन तीन sensor लगे होते हैं, जिससे क्या होता है कि ये हवा की जो हवा कितना अंदर जा रहा है उसको चेक करती है। साथ ही साथ जो है अगर इसके ऊपर डस्ट आ जाता है या फिर इसका कोई एक sensor ख़राब हो जाता है जो रीडिंग नहीं ले पाता है, तब यहाँ पर आपको कार में Starting Problem जो है वो देखने को मिलेगी, या फिर आपकी गाड़ी जो है कई बार सेल्फ लेने के बाद जो है वो स्टार्ट होगी। फिर आपका आता है मैनिफोल्ड एब्सोल्यूट प्रेशर यानी मैप sensor, इसको बूस्ट प्रेशर sensor भी कहते हैं। ये आपके एयर इनटेक में लगा होता है। इसका काम होता है एयर इनटेक में जो वैक्यूम क्रिएट हो रही है उसको चेक कर कार के ईसीयू को मैसेज भेजना, जिससे कि कार का ईसीयू जो है कार के अंदर डीजल या पेट्रोल जो है वो इंजेक्ट कर सके, जिससे कि गाड़ी स्टार्ट हो सके। लेकिन अगर ये काम नहीं कर रहा है तो ऐसा नहीं है कि आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। पेट्रोल को आप स्टार्ट कर सकते हो, लेकिन डीजल स्टार्ट नहीं होती है। बहुत मुश्किल से कोई गाड़ियाँ स्टार्ट होती हैं, लेकिन अगर ये काम नहीं कर रहा है तो आपकी गाड़ी स्टार्ट तो मतलब बिना ट्रिक के तो स्टार्ट नहीं होगी, ये गारंटीड है। और कई बार क्या होगा कि अगर स्टार्ट हो भी जाती है तो आपको बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन देखने को मिलेगा, और गाड़ी जैसे ही आप उस पर लोड दोगे, जैसे गियर लगा के आगे या पीछे करोगे, गाड़ी जो है उसी वक्त तुरंत बंद हो जाएगी। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट sensor है, अगर ये ख़राब होता है तो गाड़ी मैक्सिमम टाइम जो है वो स्टार्ट नहीं होती है। फिर आता है आपका रेल प्रेशर स्विच या फिर रेल प्रेशर sensor भी आप इसको कह सकते हो। जिन गाड़ियों में कॉमन रेल यानी डीजल गाड़ियों में ये होता है, मेरी अर्टिगा में सिर्फ एक कॉमन रेल स्विच लगा हुआ है, तो अगर ये ख़राब होगा तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। सबसे पहली चीज़ तो अगर डीज़ल इसके अंदर आएगा भी तो ये मेजर नहीं कर पाएगा कि डीज़ल आ रहा है, और जब ये मेजर करके नहीं बता पाएगा कि कार में डीज़ल जो है कॉमन रेल के अंदर आ रहा है, जब नहीं बता पाएगा तो जो मोटर है कार की वो थोड़ी देर बाद जो है वो बंद हो जाएगी ऑटोमेटिक, जिससे कि क्योंकि जब जैसे ही प्रेशर बढ़ेगा तो क्या होगा कि आपके इंजेक्टर्स के ऊपर भी प्रेशर आना शुरू हो जाता है, वहाँ पे आपको कट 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 की साउंड सुनने को मिलेगी, फिर जो है रिटर्निंग बढ़ जाती है। ऐसा नहीं है कि आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है, आपका जो फ्यूल प्रेशर रेगुलेटर है वो रिटर्निंग को बढ़ा देगा प्रेशर बढ़ते ही, तो यहाँ पर आपकी गाड़ी स्टार्ट जो है नहीं होगी। सेम चीज़ है डीआरवी के साथ। डीआरवी अगर काम नहीं कर रही है तो थोड़ी देर बाद जो है आपका जो पंप है, फ्यूल पंप जो है वो बंद हो जाता है, जिसकी वजह से आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है। तो इसके कई कारण होते हैं ख़राब। डीज़ल अगर आप ख़राब यूज़ करते हो ना, अगर या आपने कई समय से जो है डीज़ल फ़िल्टर चेंज नहीं किया है, टैंक क्लीन नहीं करा है, तो आपका डीआरवी जो है वो ख़राब होगा ही होगा एक समय बाद। क्योंकि क्या होता है कि डीज़ल फ़िल्टर के रेशे निकल के आगे इसमें फंसते हैं, और या फिर जो लोकल वाले डीज़ल फ़िल्टर होते हैं जो पेपर टाइप के आते हैं, वो आके इसके अंदर इसके जो होल्स होते हैं उसको चोक कर देते हैं, जिससे कि ये रीडिंग नहीं ले पाता है और आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पाती है। फिर आता है आपका coolant temperature sensor. Coolant temperature sensor अगर आपका ख़राब है तो प्रॉब्लम कुछ खास नहीं आती, गाड़ियाँ स्टार्ट हो जाती हैं। लेकिन कुछ गाड़ियों में ऐसा होता है कि गाड़ियाँ स्टार्ट नहीं होती हैं या फिर थोड़ी देर बाद होती हैं। वैसे बहुत रेयर केस ऐसा होता है कि गाड़ी लेट स्टार्ट होती है या फिर नहीं होती है। आता है आपका fuel pressure regulator. Fuel pressure regulator का काम है डीजल के प्रेशर को मेंटेन करना। अगर आपकी कॉमन रेल में बहुत ज़्यादा प्रेशर हो जाता है तो ऑटोमेटिकली ये रिटर्निंग को बढ़ा देगा, क्योंकि थोड़ी देर के लिए ही आपका जो है मोटर ऑन होता है। अगर गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है तो मोटर थोड़ी देर में ही जो है वो बंद हो जाता है। अगर ये ख़राब होता है तो क्या होता है कि डीज़ल जो है आपके कॉमन रेल की तरफ जाने ही नहीं देगा, जिससे क्या होगा कि आपका अगर फ्यूल ही नहीं आएगा तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। या फिर अगर फ्यूल मान लीजिए अगर ये जाम भी हो गया, जैसा कि मैंने पहले भी कई वीडियो में बताया है कि अगर ये जाम हो जाते हैं तो डीज़ल बहुत कम मात्रा में आता है, जिससे कि गाड़ी प्रॉपर स्टार्ट नहीं रह पाती है। तो ये भी एक डीज़ल गाड़ी में बहुत इंपॉर्टेंट है। बेसिकली डीज़ल गाड़ियों में तीन sensor बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला डीआरवी, तीसरा कॉमन रेल स्विच और तीसरा है आपका फ्यूल प्रेशर रेगुलेटर। अगर ये तीन चीज़ प्रॉपर साफ़ सुथरे अगर क्लीन रहते हैं तो आपकी डीज़ल गाड़ी कभी भी जो है वो ख़राब नहीं होगी। और अगर ये तीन बार बार ख़राब हो रहे हैं, इसका मतलब जो है आपका डीज़ल जो है वो बिल्कुल ख़राब है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपके साथ अगर इन सेंसर्स में से अगर कोई प्रॉब्लम आई हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।